नमस्कार, टेरी डियो जारकंड में स्वागत है आपका, मैं हूँ इम्तियाज अंसारी प्रस्तुत है समाचार कितार से हमारे संबादाता रभीकांत बर्मा की रिपोर्ट 55 वर्सी ददई महता बजरपात से अधेड की हुई मौत कितार थामाच्षितर के चौरा निवासी ददई महता 45 वर्स की मौत बजरपात की वजह से हो गई जानकारी का नुसार ददई महता अपने बकरी चरा रहते तभी गरज के साथ वारिज सुरू हुआ बारिज से बचने के लिए नीम के पेड़ के नीचे छुप गए तभी तेज गरजन होने के साथ ही बजरपात से मौत हो गई मिर्तक का एक ही पूत्र रविंद्र महता है जो बरतवान में राजस्थान में सर्या सेटिंग का काम कर रहा है अपने पीता का अंतिम दर्सन भी नसीब नहीं हो पाया मिर्टक ददई महता गाउं के सुसिल सौभाव एवंग पिचार के विक्ट जो गाउं के लोगों को हमेशा उनकी कमी खलेगी उनकी आकास्मिक मिर्ट्टू से गाउं में मातम पसर गया महीं परसोडी पंचायत वरतमान मुकिया अनिल कुमार ने परियनों को ढांडस बदाया एमंग अंतिम संसकार के लिए पाँच जार रुपए आर्थिक सहयोग भी किया जबकि समाज से भी अजय वर्मा ने घटना को अंचलादी कारी को दुरुभास के मादयम से उगत कराया अजय वर्मा ने कहा कि घरीबी के कारण आज ददई महता का पुत्र अरविंद महता अपने पिता का अंतिम दर्सन भी नहीं कर सका यदि गाउं में रोजगार उपलब्ध हो जाता तो वो अपने पिता का अंतिम दर्सन कर लेता केतार थाना प्रभारी संतोस कुमार रवी ने दुरुभास के मादयम से ख़वर मिलते ही ततकाल गटनास्तल पर पहुँच कर सौको पुष्ट माटम है तुगणवा भेज दिया मौके पर समाज से भी अजे वर्मा, मुकिया अनिल कुमार पासवान, जिला परशाच से दस, जुआला परशाद अनिल पासवान, पंका सिंग सहित सेक्रों लोग उपस्थित थे इनको जो भी होगा नियमा अनुसार, अंचल परशाचन के तरफ से, जो भी संभव होगा इनको लाब दिया जाएगा कितना लाब मिलता है चार लाख रुपए बजरपात से मिर्थू के पहश्चात होती है जंगल में बतलब क्या करना गाएग जंगल में मतलब क्या करना गया था कर लाएगा तो इनको जब का घटना है अभी स्टूरातिया यहां इगाँ देड बजे था जड़ बढ़े क्या हुआ है अपर मरल बड़ा है अईसे बजन मार देले बार देले लिए कहां गय थे वह जाए चरावे पाब यह एक बजे एक बजे एक बजे इनका का कितना बच्चे हैं कहां रहते हैं पर बीद में राजस्थान काब गए नहीं अभी कह मतलब घतना है नह जंगल में हुआ है है हम यहां जंगल पुझा लोग को सिचना हुआ है रोवत माइया वत रहां कि आपको यह एक हम पर दरेखे हैं आपकोंभी आंजाने अचल्ब लुए हैं उपधार एसनगल जास ऊपधाने जाल ऊपनेशाने भूस्वार